आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Christmas Fruit Cake की रेसिपी। इसमें ना अल्कोहल है, ना फ्रूट जूस है, ना एग्स हैं, तो फिर क्या है ये मैं आपको बाद में बताऊंगी। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मेरा नाम है पायल और मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए फेस्टिवल्स की तैयारी करते हैं और Christmas Fruit Cake बनाते हैं। सबसे पहले ड्राई फ्रूट्स को मिक्स करेंगे। इसके लिए 10 से 15 काजू काट कर ले लिए हैं, 10 से 15 बादाम ले लिए हैं, 8-10 किशमिश, 8 से 10 काली वाली किशमिश भी ली है, 2 से 3 चम्मच टूटी फ्रूटी, बहुत अच्छी लगती है। और थोड़े से हमने लिए हैं ड्राइड फ्रूट्स। ये क्रिसमस का टाइम है, ड्राई फ्रूट की शॉप पर आसानी से मिल जाएंगे। 1 चम्मच मैदा लेंगे और इन सबको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। ये करना इसलिए ज़रूरी है ताकि जो ये सारे ड्राई फ्रूट्स हैं वो इवनली केक में स्प्रेड हो जाएं, नीचे तले में ना बैठें। तो जैसे ये मिक्स हो जाएगा इसे साइड में रख देंगे। बैटर बनाते हैं। 1 कप हमने यहाँ पर ले लिया है दही, क्योंकि ये Eggless Cake है इसलिए दही ले रहे हैं हम। सेम कप के नाप के साथ में 1 कप पिसी हुई चीनी ले लेंगे। 1 कप दही, 1 कप पिसी हुई चीनी, एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा, आधा चम्मच बेकिंग पाउडर और सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। फेंटने की ज़रूरत नहीं है, सिंपली हमें मिक्स करना है। हाँ, अगर गुठलियाँ हो रही हैं चीनी में, पिसी हुई चीनी में, जो कि अक्सर हो जाती है, तो आप इसे फेंट सकते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद में 5 मिनट हम इसे ऐसे ही छोड़ देंगे, रेस्ट करने देंगे। 5 मिनट के बाद आप इसके ऊपर बबल्स देखेंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे 1 चम्मच वेनिला एसेंस, एक चौथाई चम्मच नमक और एक चौथाई कप मैं इसमें घी डाल रही हूँ। घी को मैंने पिघलाया था, लेकिन आप तो जानते ही हैं ना कितनी सर्दी हो रही है, वो वापस जम गया। खैर, आप इसमें घी भी ले सकते हैं, आप इसमें बटर या ऑयल भी ले सकते हैं, आपके ऊपर है, लेकिन घी से बहुत सॉफ्ट बनता है केक, आप ट्राई करके देखिएगा। मिक्स करेंगे, ज़्यादा कुछ फेंटना नहीं है, सिंपली हमें इसे मिक्स करना है। अब इसमें स्पाइसेस मिलाएंगे। सबसे पहले दालचीनी का पाउडर एक चौथाई चम्मच, जिंजर पाउडर यानी सौंठ का पाउडर एक चौथाई चम्मच, जायफल पाउडर एक चौथाई चम्मच, इलायची कूट कर ले ली है एक चौथाई चम्मच और लौंग का पाउडर भी एक चौथाई चम्मच। लौंग को मैंने कूट लिया है और फिर लिया है पाउडर बना के। सिंपली सबको सिर्फ मिक्स करना है। कोई भी स्पाइसेस एक दो आपके पास नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन ये Christmas Fruit Cake है तो इसमें स्पाइसेस जाते ही जाते हैं। अब इसमें डाल रही हूँ 2 से 3 चम्मच कोको पाउडर, इसे मैंने पहले ही छान लिया था। इसके साथ ही मैदा ले रही हूँ, मैदा भी हमने पहले ही छान लिया था। मैदा मैंने 120 ग्राम लिया है, आधा मैदा मैंने इसमें लिया है और मिक्स करेंगे। एक साथ पूरा मत डालिएगा, आधा आधा करके लीजिएगा और मिक्स कीजिएगा।
बाकी का आधा मैदा भी हम इसमें डाल देते हैं और दोबारा हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। जब आप मिक्स करें तो कट एंड फोल्ड मेथड से इसे मिक्स कीजिएगा। देखिए, ऐसे कट किया, फोल्ड किया, कट किया और फोल्ड किया। इस तरीके से आपको मिक्स करना है। अब ये जो बैटर है ये मिक्स तो हो गया है, लेकिन मुझे थोड़ा सा ये थिक लग रहा है, तो मैं इसमें डाल रही हूँ तीन से चार चम्मच गर्म पानी। इससे दो चीज़ें होंगी, एक तो ये कि हमें एक बढ़िया कंसिस्टेंसी मिल जाएगी हमारे बैटर की, ज़्यादा थिक नहीं होगा, और दूसरा ये कि जो हमारा केक है वो अंदर से काफ़ी मॉइस्ट बनेगा। तो देखिए, इसे भी हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है और अब हम इसमें डालेंगे ड्राइड फ्रूट जो हमने पहले ही मिक्स करके रखे थे। इसके बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये केक बहुत ही फ्लेवरफुल बनता है। जब आप इसे बनाएंगे तो आपके घर में एक बढ़िया सी खुशबू आ जाएगी और जब आप इसे खाएंगे तो आपको मज़ा आ जाएगा। तो आप इसे ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और इसमें बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं है। बैटर हमारा तैयार है। केक टिन हमने पहले ही तैयार करके रखा था। केक टिन पे हमने पहले बटर लगाया और उसके ऊपर थोड़ा सा मैदा छिड़क दिया। इससे क्या होगा, केक आसानी से बाहर आ जाएगा। बैटर को हम अच्छे से लेवल कर देंगे केक टिन में। ऊपर से मैं गार्निश कर रही हूँ काजू के साथ में। आप प्लेन भी रख सकते हैं और आप चाहें तो जो ड्राई फ्रूट्स हमने मिक्स करके रखे थे वो भी थोड़े से ऊपर से आप डाल सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, कढ़ाई को गरम करते हैं, प्रीहीट करते हैं। यहाँ हमने एक ऐसा जाली वाला प्लेट लिया है, आप कटोरी भी ले सकते हैं, प्लेट भी ले सकते हैं। पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पर प्रीहीट करेंगे। जैसे ही कढ़ाई बढ़िया गर्म हो जाएगी, केक टिन को हम उसके अंदर रख देंगे, ढक देंगे, फ्लेम को कर देंगे लो से मीडियम पर और 30 से 35 मिनट तक केक को अच्छे से बनने देंगे। 30 से 35 मिनट के बाद आप चेक करेंगे कि जो हमारा केक है वो बढ़िया से बनकर तैयार हो गया है। इसे किसी कूलिंग रैक पर निकाल दीजिए, आधे घंटे के लिए ठंडा होने दीजिए और इसके ऊपर कोई कपड़ा या टाल रख दीजिए ताकि ऊपर का जो लेयर है वो ड्राई ना हो। मैं भूल गई थी, लेकिन मैं आपको याद दिला रही हूँ। आधे घंटे के बाद हम इसे डीमोल्ड करेंगे और देखिए कितना बढ़िया हमारा जो केक है वो बनकर तैयार हो गया है। और एक बार मैं आपको ऐसे ये तोड़कर भी दिखा देती हूँ। ये बहुत ही सॉफ्ट बना है और हर बाइट में आपको ड्राई फ्रूट मिलेगा ही मिलेगा। कैसी लगी है आपको ये रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा और उसके बाद जब बेल आइकन आएगा उसे भी ज़रूर से प्रेस कीजिएगा। जल्द ही मिलेंगे हम अगली रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।